ऑटो एम्बुलेंस की शुरुआत DELHI में दूसरी बार आप राज्यसभा सांसद SANJAY Singh ने की है। इनके आवास के बाहर देखिए एक लाइन से जो है ऑटो लगी हुई है और एम्बुलेंस की जो है पूरी तैयारी है, मदद देने की तैयारी है। संजय जी, दूसरी बार इस तरह की आप तैयारी कर रहे हैं, पहले भी आपने ऑटो निकाला, अब दूसरी बार ऑटो एम्बुलेंस।
देखिए, ये ऑटो एम्बुलेंस के साथ आप देख रहे होंगे आज कई लाइफ सपोर्ट एम्बुलेंस और जो दूसरी तरह की भी एम्बुलेंस जिससे कि लोगों को क्रिटिकल कंडीशन में भी हॉस्पिटल पहुंचाया जा सके, उसकी शुरुआत हुई है। तो मुझे लगता है कि अभी जो कॉल्स आ रही थी वो बहुत ज़्यादा आ रही थी, दस बारह ऑटो एम्बुलेंस से काम नहीं चल रहा था। जो कॉल आ रही थी उसकी संख्या बहुत ज़्यादा थी, हज़ार डेढ़ हज़ार कॉल आती थी और उसमें पूरी कॉल अटेंड भी नहीं हो पाती थी, सौ डेढ़ सौ कॉल्स अटेंड हो पाती थी। तो इसलिए ये संख्या अभी और बढ़ानी पड़ेगी। हालांकि अब DELHI में कोरोना के केसेस कम होने शुरू हो गए हैं, लेकिन बावजूद इसके अभी एम्बुलेंसेस की ज़रूरत पड़ेगी लोगों को। और एम्बुलेंस सिर्फ पेशेंट्स के लिए भी नहीं, कई बार पेशेंट ठीक हो जाता है तो उसको घर पहुंचाने के लिए भी ज़रूरत पड़ती है। तो जहां एक तरफ क्रिटिकल पेशेंट्स को या 85 टू 90 जो ऑक्सीजन लेवल वाले हैं ऐसे पेशेंट्स को पहुंचाने का इंतज़ाम, वहीं दूसरी ओर जो लोग ठीक हो जाते हैं उनको भी घर पहुंचाने का इंतज़ाम इन एम्बुलेंसेस के माध्यम से और ऑटो सेवा के माध्यम से हम लोग करेंगे। और आने वाले दिनों में अभी तो आज हम लोग तीस फिर से शुरू कर रहे हैं, इसको और बढ़ाएंगे।
ऑक्सीजन ऑक्सीजन की क्या स्थिति है DELHI की अगर बात करें, अस्पतालों में कितनी आपूर्ति हो पा रही है, लोगों तक कितनी मदद पहुंच पा रही है?
देखिए, ऑक्सीजन का जहाँ तक सवाल है, ऑक्सीजन अभी सात सौ मैट्रिक टन ऑक्सीजन केंद्र से मिली है, तो उससे यहाँ की व्यवस्था को ठीक करने में काफ़ी मदद मिलेगी। उसके लिए केजरीवाल जी ने आभार भी जताया केंद्र सरकार का। हाई कोर्ट, सुप्रीम कोर्ट, हर जगह उसके लिए जाना पड़ा, गुहार लगानी पड़ी। ये काम पहले भी हो सकता था, इतनी इतनी तकलीफ़ें लोगों को नहीं झेलनी पड़ती,
दूसरा विषय UTTAR PRADESH का है, स्थिति बहुत ख़राब होती है। UTTAR PRADESH के शहरों का आपने देखा होगा पहले कितनी बदतर स्थिति हो गई थी LUCKNOW की और तमाम मुख्यालय, अब गांव-गांव तक कोरोना पहुंच गया, स्थिति बहुत ख़राब होती जा रही है दिन प्रतिदिन।
क्योंकि वहाँ सरकार बिल्कुल कुम्भकर्ण की अवस्था में सो रही है, क्योंकि सरकार वहाँ पर धृतराष्ट्र की तरह आंख पे पट्टी बांधे बैठी हुई है। अगर सरकारी मशीनरी काम करना ही बंद कर देगी, अगर मुख्यमंत्री और उनके मंत्री निकल के लोगों का हाल और उनका दर्द जानने की कोशिश नहीं करेंगे, बल्कि इतना आत्मुग्ध रहेंगे कि खुद से वो ये कहेंगे कि यहाँ पे कोई कोरोना का केस नहीं है, यहाँ पे बिल्कुल ऑक्सीजन की कमी नहीं है, यहाँ पे कोई बेड की कमी नहीं है, यहाँ पे शमशानों में कतारें बिल्कुल नहीं है। अगर इस प्रकार का झूठ एक प्रदेश के मुखिया और मुख्यमंत्री बोलेंगे तो आप समझ सकते हैं उस प्रदेश का क्या हाल होगा। आज UTTAR PRADESH में गाय के लिए ऑक्सीमीटर का इंतजाम हो रहा है, गाय के लिए थर्मल स्क्रीनिंग हो रही है, लेकिन इंसान के लिए ऑक्सीजन सिलेंडर नहीं मिल रहा है। हमने वो दृश्य देखा है कि वहां पर एक बेटा अपनी मां के लिए ऑक्सीजन सिलेंडर मांगने के लिए पुलिस वालों के पैर पे अपना सर रख देता है, गिड़गिड़ा रहा है, रो रहा है। हमने देखा कि ऑक्सीजन की मांग उठाने पर पत्रकारों पे मुकदमा कर दिया गया, हॉस्पिटल्स पे मुकदमा कर दिया गया और बिक्री बिक्की अग्रहरी नाम का एक व्यक्ति जौनपुर का है जो अपनी बीवी का गहना बेच के लोगों को ऑक्सीजन मुहैया करा रहा था, उस पर भी मुकदमा दर्ज कर दिया गया।
नेताओं के ऊपर ही मुकदमा हो रहा है।
तो ऐसी तो तानाशाही आपने कभी सोची भी नहीं होगी जो जो आदित्यनाथ जी कर रहे हैं। आपसे खुद कुछ होता नहीं है, दूसरे कुछ करते हैं तो आप उस पर मुकदमे लिखते हैं। ऐसे कैसे चलेगा प्रदेश?
अधिकारियों के हाथ में सब कुछ दे दिया गया, ऑक्सीजन के लिए पर्ची लेकर आइए, एडमिट कराने के लिए पर्ची लेकर आइए, दवाई के लिए भी पर्ची लेकर आइए, तब मिलेगा।
अधिकारियों के लिए तो एक अलग बात है, जो वहां पर पेशेंट हॉस्पिटल्स में जा रहे हैं उनसे कहा जाता है सिलेंडर लेके आइए तो एडमिशन करेंगे। अब एक आदमी अपने घर के बीमार मरीज का इलाज कराए या वो सिलेंडर कहाँ से लाए, ऑक्सीजन कहाँ से लाए, तो सरकार कुछ करते हुए नहीं दिख रही है, वो बिल्कुल गहरी नींद में सोई हुई है।
DELHI में तो आप मदद पहुंचा रहे हैं, नज़र भी आ रहा है। UTTAR PRADESH में आप चूँकि विपक्षी दल के बड़े नेता भी हैं, तो ऐसे में UTTAR PRADESH के लोगों की आप कैसे मदद पहुंचा रहे हो?
UTTAR PRADEsh में भी हम अलग-अलग जिलों में यही अभी फ़िलहाल यही ऑटो सेवा और एम्बुलेंस की सेवा के ज़रिए लोगों की मदद की एक कोशिश शुरू करने जा रहे हैं और संभवतः एक दो दिन के अंदर ये सेवाएं वहाँ भी हम लोग शुरू करेंगे, UP के अंदर भी।
चलिए, बहुत बहुत शुक्रिया संजय जी। तो ये SANJAY SINGH थे जो कह रहे हैं UTTAR PRADESH में भी इस तरह की शुरुआत जो है एक से दो दिनों में हो जाएगी, ताकि लोगों को ज़्यादा मदद मिल पाए इस महामारी के दौर में। कैमरामैन रोहित के साथ रवि सर्राफ, BHARat SAMACHar, DELHI.